किसी भी फील्ड में एक सक्सेसफुल करियर बनाने के लिए हम पूरे डेडिकेशन के साथ अपनी स्टडीज़ को करते हैं, जिससे कि हम अपने लिए एक अच्छा करियर बना सकें, जिसमें टेक्निकल नॉलेज तो दोस्तों हम सीखते ही हैं, लेकिन उन स्किल्स को डेवलप करना भूल जाते हैं जो कि शायद सक्सेसफुल होने के लिए उतने ही ज़रूरी हैं जितने कि आपके टेक्निकल स्किल्स या कहें आपकी एक्सपर्टीज़। चाहे आप एक क्लिनिशियन हो, नर्स हो, मैनेजमेंट प्रोफेशनल हो या फिर कोई टेक्नीशियन ही क्यों ना हो, हम सभी को अपनी डेली एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करने के लिए ज़रूरत पड़ती है soft skills की। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये soft skills क्या हैं, तो soft skills को आप पब्लिक स्किल्स भी कह सकते हैं, यानी कि वो सभी स्किल जो कि आप अपनी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ में छोटे-छोटे टास्क और एक्टिविटीज़ को करने के लिए या दूसरों से कराने के लिए यूज़ करते हैं। अब इन एक्टिविटीज़ से हमारा मतलब है कम्युनिकेशन का यूज़ करना, पेशेंट की तरफ कंपैशन को शो करना, अपने काम को लेकर फ्लेक्सिबल रहना, अडेप्ट अडेप्टेबल रहना और इमोशनल स्टेबिलिटी को शो करना। इसके अलावा अपने वर्क प्लेस पर प्रोएक्टिव रहना, एथिकली अपने काम को करना और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझना, काम के प्रति ऑनेस्ट रहना, टीम के साथ मिलकर काम करना, स्ट्रॉन्ग वर्क एथिक होना और मोस्ट इंपॉर्टेंटली टाइम को इंपॉर्टेंस देना और अपने टाइम को प्रॉपरली मैनेज करना। इस तरह के और भी हमें soft skill देखने को मिलते हैं जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं किसी भी प्रोफेशनल के लिए। एंड अगर आपकी ये स्किल वीक है तो आपको सामना करना पड़ता है कई तरह की प्रॉब्लम्स का, जैसे कि औरों को अपनी बात समझाने में परेशानी होना, और उसे रूडली या गलत तरीके से बात करने लगना, या फिर अपने इमोशंस पर कंट्रोल ना रख पाना, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को ना लेना, टीम के साथ काम ना करना, टाइम पर अपने काम को कंप्लीट ना कर पाना, अपने काम की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना, या फिर सिचुएशन के अकॉर्डिंग खुद को बदल ना पाना। ऐसा ही दोस्तों हमें देखने को मिलता है बॉस और सीनियर्स के साथ मिलकर काम नहीं कर पाते समय। लेकिन आप इन स्किल्स को एनहेंस कर सकते हैं हमारे इस कोर्स को ज्वाइन करके, जिसका नाम है certificate in soft skills for health care professionals, जिसमें आप सीख सकते हैं soft skills, effective communication, किस तरह से बॉडी लैंग्वेज को इम्प्रूव किया जाए, सेल्फ ग्रूमिंग टिप्स क्या होते हैं, teamwork आपको कैसे करना है, टाइम को कैसे मैनेज करना है, leadership skills को कैसे डेवलप किया जाता है, किस तरह से किसी प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करना चाहिए और फिर डिसीजन को लेना चाहिए, और healthcare में सबसे इंपॉर्टेंट soft skills क्या हैं। इस कोर्स को दोस्तों कंप्लीट करने पर आप सभी को मिलेगा certificate of completion from knowledge Sathi dot com. तो फिर देर किस बात की, आज इस कोर्स के लिए रजिस्टर करें और सीखें इंपॉर्टेंट soft skills को हिंदी और इंग्लिश के आसान शब्दों में। आज ही इस कोर्स के लिए ज्वाइन करें।